आज हम करेंगे हिंदी साहित्य में गज़ल। गज़ल अरबी भाषा का स्त्रीलिंग शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ है प्रेमी तथा प्रेयसी का वार्तालाप। हिंदी साहित्य कोश में गज़ल का अर्थ नारियों से प्रेम की बात करना कहा गया है। शमशेर बहादुर सिंह ने गज़ल का अर्थ कहा है कि गज़ल एक लिरिक विधा है। गज़ल एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें एक क्वेश्चन हमेशा आता है साहित्य में। रोहित अस्थाना ने अमीर खुसरो को हिंदी गज़ल का प्रवर्तक स्वीकार किया है। कुछ विद्वान कबीर को गज़ल का प्रवर्तक मानते हैं। दुष्यंत कुमार का मूल नाम दुष्यंत नारायण त्यागी था। आधुनिक हिंदी गज़ल का प्रवर्तक दुष्यंत कुमार को माना जाता है। प्रारंभ में ये परदेसी तथा अनुरागी उपनाम से कविताएँ लिखते थे। रामेश्वर शुक्ल अंचल को का गज़ल संग्रह है, इन आवाज़ों को ठहरा लो। हरे कृष्ण प्रेमी का है, रूप दर्शन और रूप रेखा। शमशेर बहादुर सिंह का है सुकून की तलाश। त्रिलोचन शास्त्री का है गुलाब और बुलबुल, ये गज़ल संग्रह हैं इनके। दुष्यंत कुमार का है साए में धूप। गोपाल दास नीरज का है नीरज की पाती, नाम से ही समझ में आ रहा है नीरज की पाती। रामदरश मिश्र का है हँसी ओठ पर आँखें हैं नम और बाजार को निकलते लोग, ये दो गजल संग्रह रामदरश मिश्र की हैं। कुंवर बेचैन की हैं सामियाने कांच के, पत्थर की बांसुरी, महावर इंतजार का, रस्सियाँ पानी की, रस्सियाँ मिस्टेक हो गई है, रस्सियाँ पानी की। राम कुमार कृषक का है नीम की पत्तियाँ। माधव मधुकर का है सूर्य का स्वागत, आग का राग। माधव देखो सूर्य का पर्यायवाची भी होता है, माधव सूर्य का स्वागत। ज्ञान प्रकाश विवेक का है धूप के हस्ताक्षर। ज्ञान प्रकाश विवेक का है धूप के हस्ताक्षर। अदम गोंडवी का है धरती की सतह पर समय से मुठभेड़।
विज्ञान व्रत का है बाहर धूप खड़ी है, चुप की आवाज़ जैसे कोई लौटेगा। विज्ञान व्रत नाम से विज्ञान व्रत, विज्ञान की देन है आज बाहर धूप खड़ी है, चुप की आवाज़। महेश अश्क का है राख की जो परत अंगारों पर है, अश्क से अश्क और अंगारों कनेक्ट कर ले आप। राजेंद्र रेड्डी का है उड़ान वजूद आसमान से आगे, रेड्डी जी रेड्डी हो गए, उड़ान वजूद आसमान से आगे चल।